हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं Gourav Kabra और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। CMA इंटरमीडिएट के 2022 सिलेबस में ग्रुप वन के एग्जामिनेशंस आज हो गए हैं कंप्लीट एंड आप सभी ने जिन्होंने ग्रुप वन के एग्जाम्स दिए हैं बहुत बहुत बधाइयां जी। आप लोगों ने एग्जाम्स अपने बहुत सक्सेसफुली दिए होंगे ये मैं उम्मीद करता हूं। एंड आने वाले समय में जब रिजल्ट्स आएंगे तब आप सभी लोग पास हो जाएंगे, इसकी भी मैं पूरी पूरी आशा करता हूं। बट अब यहां से वक्त आ गया है कि हम लोग अपने ग्रुप टू की तैयारियों के लिए शुरू हो जाएं, अपना काम करना शुरू कर दें। ऐसा क्यों भैया, रिजल्ट तो आने दो, थोड़ा तो वेट करो। तो वेल, इसीलिए मैं आपके सामने हकीकत जो है वो पेश करने जा रहा हूं। आपको इस वीडियो में बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी with respect to what your group two will look like. उस ग्रुप टू में कौन-कौन से पेपर्स मैं पढ़ाता हूँ, क्या पढ़ाता हूँ, ऑब्वियसली वो भी मैं बताऊंगा। At the same time video के लास्ट में एक बोनस है आपके लिए, तो वीडियो को एकदम लास्ट तक सुकून से देखते जाइएगा, लास्ट में एक बोनस आपके जरूर काम आएगा। चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। Let's get started with the first content की भाई करना क्या है। वेल, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जरूर ग्रुप वन के एग्जामिनेशन कंप्लीट हो गए, पर बच्चा ग्रुप टू अपने को तैयार इमीडिएटली कर देना चाहिए शुरू। ऐसा क्यों? इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन है कि पहला तो चार पेपर आपको कंप्लीट करने हैं। इस चार में दो बड़े प्रैक्टिकल पेपर्स हैं, पेपर नंबर ग्यारह और पेपर नंबर बारह। पेपर नंबर ग्यारह और बारह दोनों मैं पढ़ाता हूं। एंड पहला हो गया FMDA, दूसरा हो गया Management Accounting. FMDA हो गया financial management and data analytics या फिर बिजनेस डेटा एनालिटिक्स भी कह सकते हैं। Management Accounting का भी एक पेपर है। इनमें से एक पेपर बहुत डेंजरस है, कौन सा है मैं बताऊंगा। इसके अलावा मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में जो एक एक करके हम डिस्कशन करेंगे वो आपके सामने पहले ही रख देता हूं। पहला जो पॉइंट मैं डिस्कस करने वाला हूं वो ये है कि भाई प्रिपरेशन या क्लासेस कब से स्टार्ट करें, क्योंकि मुझे पता है अभी कई बच्चे ना ये डिसीजन नहीं लेने वाले, वो ये बोलने वाले हैं कि भाई हमारा रिजल्ट आएगा तब हम डिसीजन लेंगे एंड सो ऑन। मैं बताऊंगा आपको क्यों कि वो स्ट्रैटेजी आपको नहीं फॉलो करनी चाहिए, आपको इमीडिएटली अपनी क्लासेस शुरू करनी चाहिए। I will tell you the reason. Number two, dos and don'ts भी मैं आपको बताऊंगा, यानी क्या करना है क्या नहीं करना है अभी बता दूंगा, सो that आप आगे आने वाले टाइम पे ना ऐसे रिग्रेट नहीं करो कि यार हमने गलती कर दी, हम तो ध्यान नहीं दिया एंड सो ऑन। मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा कि भाई एग्जैक्टली आप क्या करना चाहिए, आपको क्या नहीं करना चाहिए। Will get to know here. Next, syllabus और पेपर पैटर्न, यही है सबसे इंपॉर्टेंट चीज समझना कि बॉस कोई भी चीज को जब आप पढ़ने जा रहे हो तो उससे पहले उसका सिलेबस और उसके पेपर पैटर्न के बारे में अच्छे से एक्नॉलेजमेंट होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप पेपर को समझोगे ही नहीं तो नंबर वन क्लासेस ले लोगे कैसे, और दूसरे क्लासेस लेनी है नहीं लेनी है उसका भी डिसीजन कैसे लोगे। सो पेपर को समझना, पेपर के पैटर्न को समझना बहुत ज्यादा क्रूशियल है, इसलिए थर्ड पॉइंट मेरे हिसाब से इस पूरे वीडियो की हाईलाइट है। एंड इसके अलावा डिटेल्स हमारे कोर्स के भी ऑब्वियसली मैं आपको दूंगा, एंड इसी में एक बोनस भी छुपा होगा जो आपको बाद में पता चल जाएगा।
आ जाइए, सबसे पहले when to start की बात करते हैं। मैंने क्लियरली बोल दिया भाई इमीडिएटली स्टार्ट करो। ऐसा क्यों भैया? क्योंकि देखो आपके एग्जामिनेशन जो जून के होने थे वो हुए जुलाई में, इतने डेफर हो गए एग्जामिनेशन की अब आपका दिसंबर एकदम सामने ही दिख रहा है। हाँ मैं जानता हूँ आप में से कई कमेंट करने वाले हैं सर दिसंबर में थोड़ा ना एग्जाम होगा, जनवरी में होगा। तो जनवरी वाली बातें तो भैया रूमर्स हैं, पता नहीं कि होगा कि नहीं होगा। अगर कल को इंस्टीट्यूट ने वापस बैक ऑन ट्रैक आने के लिए दिसंबर का एग्जाम दिसंबर में ही अनाउंस कर दिया, then you will have a very short period of time to prepare for your group 2. Remember, मैंने यहाँ 5 से 6 महीने जो लिखे हैं ना, हकीकत में 5 ही महीने हैं आपके पास में। हाँ जी 5 ही महीने हैं, लेकिन 6 इसलिए लिखा है क्योंकि मुझे भी ऐसा लगता है क्या पता एग्जाम आगे बढ़ जाए ना बढ़े, वो पता चलेगा वक्त वक्त के साथ में। लेकिन हाँ अभी के लिए मुझे ऐसा लगता है 5 महीने में 4 पेपर तैयार करने हैं, क्लासेस लेनी है, प्रैक्टिस करना है, मॉक्स देने, भैया बहुत काम है यार, इसलिए इमीडिएटली स्टार्ट करना चाहिए। प्लीज वेट मत कीजिए अपने रिजल्ट्स का। डूज एंड डोंट्स में मैंने जो दो, दो तीन बातें लिखी है वो इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। नंबर 1, रश मत करना कोई भी चीज को एकदम ताबड़तोड़ फिनिश करने में। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, भले ही प्रैक्टिकल पेपर हो या थियोरेटिकल पेपर हो, बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर कॉन्सेप्ट क्लैरिटी नहीं होगी तो अभी आपको बता दूं मैं 2016 सिलेबस में जो इंस्टीट्यूट ने एग्जाम लिया है, खास करके CMA वाले सेक्शन का, यानी कि कॉस्ट एंड Management Accounting वाले सेक्शन का, उसमें इंस्टीट्यूट ने कॉन्सेप्ट क्लैरिटी जिसकी नहीं है उसको एकदम हाइतोबा मचवा दी। एंड मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने फेस किया एक डिजास्टर उस पेपर में, क्योंकि अब बड़ा ऑब्वियस दिख रहा है कि अगर आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी ऑन पॉइंट नहीं है तो इंस्टीट्यूट आपको माफ नहीं करेगा। यही सेम चीज मुझे लगता है कि बॉस आगे भी कंटिन्यू होगी। आपको बहुत ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप कॉन्सेप्ट क्लैरिटी पे नहीं जा रहे हो, अगर आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं, आप सोचो बस यार हम कैसे भी करके तैयार कर लें, नहीं होने वाला। अच्छी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी की जरूरत है। इंस्टीट्यूट ने ऑलरेडी बेंचमार्क फोड़ रखा है, खास करके उन पेपर्स में जो पेपर्स मैं 2016 सिलेबस में पढ़ा रहा हूं और मुझे पता है 22 में भी है यही सब पेपर्स, तो ऑब्वियसली इनका क्या हो सकता है हम जानते हैं अच्छे से। इसके अलावा बहुत ज्यादा अवेयरनेस की जरूरत है। वेल, अवेयरनेस को लेकर के तो एक ही काम कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस चैनल पे स्ट्रैटेजिक वीडियो से लेकर के हर एक तरह की इंपॉर्टेंट मोटिवेशनल वीडियो सारी मैं पोस्ट करता रहूंगा। और अब हमारा लक्ष्य यहां से दिसंबर एग्जामिनेशन है। अगर आपका एग्जामिनेशन दिसंबर 23 में है, सब्सक्राइब कर लो इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पे बहुत कुछ आने वाला है and you will get to know that in the due course. इसके अलावा प्रैक्टिस डे 1 से कीजिए। अब ये एक बहुत बड़ी जरूरत है। प्रैक्टिस करने का मतलब है रिविजन भी साथ-साथ कीजिएगा। देखो भाई, आपको शायद बहुत बड़ा फेज लग रहा होगा, लेकिन 5 महीने बहुत कम फेज है। इस 5 महीने में ऐसा ना हो कि भाई एग्जाम जब करीब आए तब हम बोले इस टर्म तो नहीं हो पाएगा, अगले टर्म देंगे। ऐसा तो फिर वो विशियस सर्कल चलता ही रहेगा और कभी खत्म नहीं होगा। मैं चाहता हूं कि इस 5 महीने में 4 पेपर हम तैयार भी करें, प्रैक्टिस भी करें और एग्जाम भी दे दें। अब ये संभव तभी होगा जब आप पढ़ाई कर रहे हो और पढ़ाई के साथ साथ आप डे 1 से प्रैक्टिस अच्छा कर रहे हो। प्रैक्टिस से याद आया, हम अपनी क्लास में इतनी प्रैक्टिस कराएंगे आपसे कि ऑब्वियसली प्रैक्टिस की बड़ी-बड़ी जो जरूरतें हैं वो पूरी हो ही जाएंगी, लेकिन फिर भी मेरी तरफ से रिकमेंडेशन रहेगी कि प्रैक्टिस करते रहना। इसी प्रैक्टिस पे मेरा बड़ा जो रामबाण आ रहा है वो यही है कि यूट्यूब पे डेडिकेटेड प्रैक्टिस सेशंस होने वाले हैं।
कब अनाउंस हो जाएंगे इन ड्यू कोर्स, लेकिन हाँ होंगे। और अगर आपको उस लेवल पे पहुंचना है तो जल्द शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि प्रैक्टिस सेशन जब लाइव हो रहे होंगे तो उस समय आपको वो चैप्टर फिनिश करना होगा पहले, सो that आप मेरे साथ एडवांस लेवल ऑफ क्वेश्चंस बना पाए जो कि अगले एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो उन प्रैक्टिस सेशंस के लिए खुद की तैयारी अभी से शुरू कीजिए। इसके अलावा number third, don't delay the start. आप स्टार्ट प्लीज डिले मत करो। आप बोल रहे हो रिजल्ट रिजल्ट आएगा तब हम करेंगे, मत कीजिए ऐसा। रिजल्ट तक बहुत देरी हो जाएगी। CMA इंस्टीट्यूट ने इतने लेट एग्जाम्स लिए हैं, रिजल्ट भी शायद लेट आ जाएगा और उसके बाद आपके पास समय नहीं बचेगा। आप साढ़े तीन चार महीने में अगर सोच रहे हो कि आप कंप्लीट करोगे चार पेपर क्लासेस के साथ, प्रैक्टिस के साथ, तो it will be very difficult. तो ध्यान रखिए, लेट मत स्टार्ट कीजिए, इमीडिएटली स्टार्ट कीजिए। नेक्स्ट, अब सिलेबस और पेपर पैटर्न की बात करते हैं, जो कि मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं वेट ही कर रहा था इस चीज को डिस्क्लोज करने के लिए, because I wanted कि भाई एक बार कम से कम FM का पेपर देख लें अंडर 2022 सिलेबस। तो बॉस पेपर जो है वो लगभग एमटीपी जैसा ही दिखता है, जो इंस्टीट्यूट ने अपनी एमटीपीज रिलीज करी थी वही एमटीपीज के इर्द गिर्द इसका पेपर भी बनता है। एंड इस पेपर में काफी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग पेपर पैटर्न को पकड़ करके ना हम लोग यहाँ पे ऑब्जर्वेशन रख सकते हैं। जैसे कि नंबर वन, नंबर वन आपको मैं बता दूं कि बॉस यहाँ पे पेपर पैटर्न में ना आपका जो सेक्शन ए है, अच्छा बाय the way मैं बता दूं इस पेपर का जो ब्रेकअप है वो है financial management and business data analytics. Financial management बोलने के लिए 80 मार्क्स का है और बिजनेस डेटा एनालिटिक्स बोलने के लिए 20 मार्क्स का है। मैं पेपर पैटर्न की स्टडी इसलिए करवाता हूं, स्ट्रैटेजी इसलिए डिस्कस करता हूं क्योंकि ये सिर्फ बोलने की बातें हैं कि बिजनेस डेटा एनालिटिक्स 20 मार्क्स का है, ये ज्यादा मार्क्स का है। I show you that. इसके अलावा यहाँ पे देखो फिलहाल सेक्शन ए की बात करते हैं। सेक्शन ए एमसीक्यूज 12 एमसीक्यूज आएंगे एक एक नंबर के। ऑब्वियसली ये सारे, अ, आपके ऑब्वियस क्वेश्चंस है, मैंडेटरी क्वेश्चन है जो आपको करने पड़ेंगे। तो ये आएंगे 12 एमसीक्यूज। मेरे को लगता है ये गेम चेंजर है, अगर आप इसी को अच्छे से करके जाओगे there is good chance that you will ace the paper. इसके अलावा true and false and fill in the blanks, ये इंस्टीट्यूट के बात, अ, इंस्टीट्यूट के लेवल की बात है, क्योंकि यहाँ पे इंस्टीट्यूट आपके साथ खूब सारा डेंजरस गेम खेल सकता है ट्रू एंड फॉल्स को लेकर के और फिल इन the blanks को लेकर के। ऑब्वियसली हम बहुत मेहनत करने वाले हैं, लेकिन ये मेहनत करनी पड़ेगी ही, आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है, क्योंकि एग्जामिनेशन में यही वो एरिया है जहां पे इंस्टीट्यूट आपके साथ गेम खेलने वाला है। अभी प्रेडिक्ट कर रहा हूं, आगे देख लेना। इसके अलावा आपके ये 25 नंबर का मैंडेटरी एरिया है जो कि हो गया आपका सेक्शन नंबर ए। फिर आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में कोई भी आपको, अ, अलग से अगर मैं कहूं कोई केस स्टडी वेस स्टडी देखने को नहीं मिल रही है। आप सोच रहे होंगे भैया सेक्शन बी या सेक्शन सी होगा कुछ, सेक्शन सी में भी कोई केस स्टडी नहीं, in fact there is no section C. Section C final level पे जरूर आ रहा है। फाइनल लेवल पे मैं एसएफएम पढ़ा रहा हूं जिसमें सेक्शन सी अब इंट्रोड्यूस हो गया जो कि एक केस स्टडी होती है। यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। सेक्शन बी में आएंगे आपके 7 क्वेश्चन, 7 में से 5 आपको करने होंगे। यस, दो ऑप्शंस आपको मिलते हैं छोड़ने को, तो ये इतना बड़ा एडवांटेज आपके लिए कि दो पेपर तो मतलब दो क्वेश्चन तो आप छोड़ ही सकते हो एंड उसके बावजूद भी आपका 100 नंबर का पेपर अटेम्प्ट होगा। कैसे? क्योंकि आपको 5 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 15-15 नंबर के एक होंगे तो 75 नंबर यानी 75 मार्क्स आपके इस सेक्शन में भी कवर हो जाएंगे। 25 आप पहले से अटेम्प्ट कर चुके होंगे।
पर यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात क्या है? इंटरेस्टिंग बात यह है कि यहाँ पे जो सेक्शन बी है उसमें भर भर के इन्होंने वेटेज दिया है थ्योरी को। बहुत ज्यादा थ्योरी मेरे को देखने को मिली। मैं अभी जुलाई टर्म के पेपर को भी देख चुका हूं और उसको भी देखने के बाद इतना समझ में आ गया कि बॉस थ्योरी ये लोग भरते हैं, और जो थ्योरी भरते हैं वो इतनी ज्यादा है, इतनी ज्यादा है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि बॉस ये थ्योरी आपकी बीडीए के सेक्शन से ज्यादा आ रही है। बीडीए 20 मार्क्स से ज्यादा है, ये तो डेफिनेट दिख गया, क्लियर क्लियर क्लियर। आप देख लो 20 नंबर से ज्यादा तो बीडीए ही पूछा जा रहा है। इनफैक्ट जो क्वेश्चन नंबर 8 होगा, जो कि लास्ट क्वेश्चन होगा, वो पूरा ही बीडीए से पूछा जा रहा है, 15 नंबर की थ्योरी। तो आप बीडीए को लेकर के अगर हल्के में सोचा हाँ 20 मार्क्स का कंटेंट है, पहला ये 20 मार्क्स का नहीं है, दूसरा हल्का नहीं है। इस पे डेडिकेटेड थ्योरी लेक्चर्स हम लोग करने वाले हैं, बहुत ही मजेदार। हम उसके लिए अलग से अपना एक बोल सकते हैं पार्ट ऑफ नोट्स भी बनाए हैं जो कि इतने बढ़िया टैबुलर फॉर्म में है, हमारी बुक में इंक्लूडेड है, and that book is financial management and BDA. तो इस बुक में हम लोगों ने इंक्लूड कर रखा है उसको, एंड उसको ऑब्वियसली अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे, एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 30 नंबर के आसपास की वेटेज आप एक्सपेक्ट करके चलें, 20 लिखा है, 20 मेंटेन नहीं होगा। आगे नेक्स्ट अप है syllabus and paper pattern for management accounting. अगर हम इसकी बात करें तो देखो इसके सिलेबस में बढ़िया बढ़िया चैप्टर्स हैं। इंट्रोडक्शन ऑब्वियसली पहला चैप्टर है, फिर एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग है जो कि आप लोगों ने ग्रुप 1 के कॉस्ट अकाउंटिंग के दौरान नहीं पढ़ा है। मार्जिनल कॉस्टिंग ग्रुप 1 के दौरान पढ़ा है, लेकिन यहाँ पे गजब के चैलेंजिंग क्वेश्चंस आएंगे, ये आप बात मान करके रखो। ग्रुप 1 में जो भी आपने मार्जिनल कॉस्टिंग की तैयारी करी है, अब वो तैयारी ना काफी होगी, आपको एडवांस लेवल क्वेश्चंस करने पड़ेंगे। तो ये बात का ख्याल रखिएगा कि मार्जिनल कॉस्टिंग आपको डेडिकेटेड वे में तैयार करना पड़ेगा, एडवांस्ड क्वेश्चंस करने पड़ेंगे, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आप हमसे क्लास ले रहे हो कि नहीं ले रहे हो। यूट्यूब पे मैं इसके एडवांस क्वेश्चंस कराऊंगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस करवाऊंगा और आपको उसके लिए जुड़े रहना है बस। इसके अलावा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में भी मुझे लगता है बड़े एडवांस लेवल ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये दो वो चैप्टर्स हैं जिन पे इंस्टीट्यूट आपको ना जम के टारगेट करने वाला है फॉर दिस पेपर। वेल, अगर मैं पेपर नंबर 11 और पेपर नंबर 12 की बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि पेपर नंबर 12 को इंस्टीट्यूट जम के टारगेट करेगा। पेपर नंबर 11 अपनी जगह है, पर 12 को बढ़िया से टारगेट किया जा सकता है। एंड आपके ग्रुप 2 में अगर कोई एक पेपर है जो कि थोड़ा सा डिवास्टेटिंग हो सकता है तो वो ये होगा। द बेस्ट पार्ट इज कि इस पूरे के पूरे पेपर को हम लोग पूरा लाइव करने वाले हैं। लाइव करते वक्त सारे एडवांस एडवांस जितने भी तरह के क्वेश्चंस हैं उन सारे को कैप्चर कर रहे होंगे एंड आप सभी लोग इसको लाइव विटनेस कर पाओगे। Live classes will be stream to your home, तो आपको बस कुछ नहीं करना है, अपने फोन पे स्ट्रीम, अ, देखनी है क्लास की, एंड जो भी हमारा रूटीन है वो भी आपको बता दिया जाएगा। By the way classes are starting from twenty fifth of July. आगे ट्रांसफर प्राइसिंग है, अगेन ग्रुप 1 में ये नहीं था, नया टॉपिक है। बजट पहले था और अभी भी है, लेकिन ग्रुप वन और ग्रुप टू दोनों में ही जो है वो लगभग सिमिलर कंटेंट है। ग्रुप टू में ज्यादा एडवांस लेवल क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहाँ पे। इसके अलावा रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग नया टॉपिक, डिसीजन थ्योरी नया टॉपिक। अगर आप सोच रहे हो कि ये शायद थियोरेटिकल एरिया होंगे भैया, नहीं, ये भी प्रैक्टिकल है। देखा जाए तो इस पूरे पेपर में प्रैक्टिकली प्रैक्टिकल भरे हुए हैं। अब अगर आप प्रैक्टिकल से डरते हो, क्योंकि कई स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जो प्रैक्टिकल पसंद नहीं करते, बॉस ये पेपर आपके लिए डिवास्टेटिंग हो सकता है। यहाँ पे ज्यादा थ्योरी नहीं पूछी जाती है, they ask you most practical questions. मतलब मान के चलो सात से दस नंबर की थ्योरी पूछ ली तो बहुत बड़ी बात है, बात बाकी एक सौ पंद्रह नंबर के पेपर में से आपको सौ मार्क्स से ज्यादा का प्रैक्टिकल देखने को यहाँ पे मिल रहा होगा। इसका भी अगर मैं पेपर पैटर्न आपके सामने रखूं तो इसमें सेक्शन ए जो है वो होगा एमसीक्यूज, वही बारह क्वेश्चन एक एक मार्क्स के। इसके अलावा true and false, fill in the blanks, institute यहाँ पे आपके साथ खिलवाड़ कर सकता है। पच्चीस नंबर का ये सेक्शन मैंडेटरी है। फिर अगर हम बात करें तो पांच अपने को क्वेश्चन करने होंगे सेक्शन बी में आउट ऑफ सेवन। ये सारे के सारे पंद्रह नंबर के हैं, जैसे कि पहले का ब्रेकअप था सेम वही है, लेकिन अब की बार प्रैक्टिकल और थ्योरी के मिक्स क्वेश्चंस कुछ एकाधा एकाधा आपको दिखेंगे, लेकिन ज्यादा प्रैक्टिकल पोर्शन देखने को मिलेंगे। एंड यस, चैलेंजिंग क्वेश्चन यहाँ पे आप एक्सपेक्ट करके चलिए, ये वो, अ, पेपर होगा जिसमें चैलेंजिंग क्वेश्चंस अब यहाँ से इंस्टीट्यूट डेफिनेटली बेंचमार्क बनाना चाहेगा। तो यहाँ पे Management Accounting को हल्के में लेने वाली कोई बात ही नहीं है, इसको ढंग से डिटेल में तैयार करना है और अभी से करना है, क्योंकि एग्जाम तक जाते जाते हम एडवांस लेवल को भी टच करना चाहते हैं, and that is possible only when we have time in our hand. अब फाइनल सेक्शन पे आ जाते हैं भाई, अपने कोर्स डिटेल्स भैया बता दो क्या क्या है। तो वेल, सबसे पहले तो ऑब्वियसली हमारे दो सौ मार्क्स का कॉम्बो अवेलेबल है, जो कि आप editors India dot co dot in website पे जाकर के बुक कर सकते हो। आप इंडिविजुअली भी कोई भी पेपर के लिए एनरोल कर सकते हो, all of that is possible. Variants views के हम लोगों ने इस बार दो रखे हैं। अगर आप एक इकोनॉमिकल मॉडल के साथ जाना चाहते हो, भैया ज्यादा खर्चा नहीं करना है क्लासेस पे, डेफिनेटली कम खर्चे में भी आप लिमिटेड व्यूज के साथ जाएं, उसमें भी हम इंडस्ट्री स्टैंडर्ड से बहुत ज्यादा दे रहे हैं। थ्री एक्स व्यूज का आपके यहाँ पे प्रोविजन है। बट अगर आपको है कि नहीं नहीं हमें अनलिमिटेड व्यूज चाहिए भैया, तो अनलिमिटेड व्यूज भी आपके पास ऑप्शन है। गोज विदाउट सेइंग, ये दोनों ही ऑप्शंस में आपको एक से ज्यादा डिवाइसेस पे एक्सेस मिल रहा है। कितने एक्सेस मिल रहा है? दो पे। अब दो कैसे होंगे समझ लो, एक लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप होना चाहिए और एक मोबाइल होना चाहिए। दोनों मोबाइल नहीं हो सकते, दोनों डेस्कटॉप्स नहीं हो सकते। So one has to be desktop और, अ, laptop and other one has to be mobile. दोनों साथ में फंक्शन नहीं करते हैं, बट आपको ये फीचर इसलिए दिया जाता है क्योंकि आप जब मान लो घर पे हो और लैपटॉप से कर रहे हो क्लास, तो उधर लॉग आउट करके आप ट्रैवल के दौरान अपने फोन पे भी क्लासेस कर सकते हो। सो इस तरह से लॉग इन लॉग आउट करके आप दो डिवाइसेस पे आराम से एक्सेस कर पाओगे इन वीडियोस को। एंड यही हमारी एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है जो कि आपको मैंने समझाया है। इसके अलावा वैलिडिटी ऑब्वियसली हम दिसंबर 23 या फिर जून 24 जिसमें भी आप ऑप्ट कर रहे हैं उस हिसाब से आपको वैलिडिटी देंगे।
जो भी वैलिडिटी होती है वो हमारे कोर्स के प्रोडक्ट में ही पूछ लिया जाएगा, तो obviously you can pick that up, जो भी पिक करोगे उसी हिसाब से आपका कोर्स फाइनल हो जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई से हम लोग लाइव लेक्चर शुरू कर रहे हैं, तो अभी भी वक्त तो है, आप एनरोल करेंगे तो आप फर्स्ट लाइव लेक्चर से भी, अ, शुरू कर सकते हैं। मुझे पता है अभी इतना ज्यादा समय नहीं है आपके पास कि भैया बुक्स डिलीवर हो जाएंगी क्या हमारे घर तक, शायद नहीं होंगी। वैसे हमारी दो बुक्स हैं, एक Management Accounting की भी किताब है, तो ये बहुत ही सुंदर सी किताब बनी है यार, बहुत मतलब cover is very nice. Anyways, ये जो हमारी किताब है ये डिलीवर ऑब्वियसली तीन दिन में तो नहीं होगी आपको, तो हम इन के जो फर्स्ट चैप्टर्स हम आपको कराने वाले हैं वो आपको पीडीएफ भी मिल जाएंगे, तो सो that आप उन पीडीएफ से एटलीस्ट पढ़ाई शुरू कर पाओ। तो ऐसे में ये दोनों चीजें हो रही होंगी। Obviously goes without saying, first few classes YouTube पे भी लाइव करेंगे या फिर मैं प्रीमियर करेंगे, दोनों में से कोई एक चीज जरूर हो रही होगी। तो फर्स्ट फ्यू क्लासेस, चार पांच क्लासेस आप मान करके चलो यूट्यूब पे भी आएंगी, तब तक आप यूट्यूब पे भी देख सकते हो इन क्लासेस को, कोई हड़बड़ नहीं है। इसके अलावा आपको मैं बता दूं, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, रिवीजन वीडियोस और बाकी सारे इंपॉर्टेंट मोटिवेशनल वीडियोस के लिए इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना कंसिडर कीजिए। हम दस हज़ार के बेंचमार्क तक पहुंचने वाले हैं, सब्सक्राइबर क्लोज टू टेन थाउजेंड है, जल्द से इसे दस हज़ार तक पहुंचाएं सो that channel की अपनी एक विजिबिलिटी हो, हम लोग भी थोड़े नजर आने लगे एंड लोगों तक हमारा मैसेजेस पहुंचना शुरू हो जाए। इसके अलावा आपको WhatsApp नंबर एक नोट करना है, यही वो बोनस है जो मैं आपके लिए बचा के रखा था। WhatsApp नंबर हमारा है, आ, आ, दो नंबर्स है एक्चुअली, तो ये है seven five nine six nine four double one four one वाला। एक नंबर और है जिसको मैंने डाला नहीं है, लेकिन वेबसाइट पे जाओगे तो वो नंबर भी आ जाएगा आपके पास में। इन दोनों ही नंबर्स पे से किसी पे भी जाकर के आप कूपन कोड पूछ सकते हो, जो भी उस समय हमारे वेबसाइट पे चल रहा होगा, एंड जो भी कूपन होगा मिनिमम कुछ ना कुछ तो कूपन होगा ही, so that will be provided to you and obviously आप उसे अपने कोर्स को और इकोनॉमिकल बना पाएंगे। सो ये चीज ध्यान रखिएगा whenever you will be going to your website, तो वेबसाइट पे जाकर के आप एक बार WhatsApp पे कम्युनिकेट कर लेना, इन नंबर पे एक बार मैसेज कर देना that I am going to buy this course और I am going to enroll into this course, please provide me a suitable coupon code to apply. तो जो भी होगा मेरी टीम डेफिनेटली आपको एक कूपन कोड भी सप्लाई कर देगी, so that you are able to save even a little more on these courses. वैसे कोर्सेज बहुत ही इकोनॉमिकली हमने प्राइस किए हैं सो that आप अपने ग्रुप टू की एक क्लासेस फटाफट से झटाझट से शुरू कर पाए एंड हम लोग दिसंबर 23 से काफी पहले अपनी क्लासेस को कंप्लीट कर पाए। हाँ, गोज विदाउट सेइंग, हम लोग जो टेंटेटिव एंड डेट सोच रहे हैं वो है रफली September end, max to max October first week second week. तो ये अभी सोच रहे हैं इनिशियली और इसी के हिसाब से हम अपनी क्लासेस को कंप्लीट करेंगे। थोड़े एडवांस में कंप्लीट करने के बाद में प्रैक्टिस सेशन के लिए भी तो समय चाहिए, रिविजन्स के लिए भी समय चाहिए, तो उस समय हम लोग वो कर रहे होंगे। फिलहाल क्लासेस फिनिश करने का टेंटेटिव सितंबर एंड या फिर अक्टूबर फर्स्ट वीक सेकंड वीक का टारगेट है। क्लियर? तो बस ये है इस छोटे से वीडियो में आपको सारी इंफॉर्मेशन बताने का तरीका, एंड I hope आपको इसमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको और कुछ भी जानना है, कुछ भी और आपको इंफॉर्मेशन की जरूरत है, कमेंट में डाल दीजिएगा, मैं जरूर उस पर एक वीडियो बना रहा हूंगा।
बात बाकी जो अभी FM और Management Accounting के जो पेपर्स आए थे, एग्जाम के पेपर्स आए थे, अगर आप चाहते हैं मैं उनको रिव्यू करूं, उनके बारे में भी कुछ बताऊं आपको, तो उसके लिए भी चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा एंड कमेंट में डाल दीजिएगा सो दैट मुझे पता चल जाए कि yes you are interested and मैं उसके ऊपर में अलग से एक आपके लिए रिव्यू, अ, वीडियो बना दूं। सो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, and see you in the next one. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please and please पढ़ाई करते रहिए। बाय।